हेलो फ्रेंड्स, Rashmi Ki Atrangi Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे ऐसी recipe शेयर करने जा रही हूँ जो कि बच्चों को बेहद पसंद होता है और वो कईयों तरह से खाना चाहते हैं। और इसको बनाना इतना आसान है कि कोई बिगनर भी बना सकता है इसे, और इसमें कोई सामग्री ख़ास नहीं लगती। तो जितनी सामग्री लगनी चाहिए वो आपके बिल्कुल सामने है। इन्हीं सामग्रियों से ये बन सकता है और बहुत जल्दी भी बन जाता है। तो चलिए इसको कैसे बनाना है, क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। सामग्री तो आप देख सकते हैं, लेकिन ये है चीज़ क्या वो मैं आपको बता देती हूँ। बहुत लोग जानते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो नहीं जानते, तो उनके लिए मैं बता देती हूँ कि ये है रसभरी। तो रसभरी को कहीं-कहीं पे मक्को भी कहा जाता है और इसका इंग्लिश नेम है cape goose berry. कहीं-कहीं पे देखिए इस तरह से मिलता है ये गुच्छे में, बंच में, और कहीं पे इसके ऊपर कवर होती है। तो वो मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसे होता है। ये देखिए, ये इसका कवर है और इसीलिए इसका कैप बेरी नाम भी है। तो ये बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं निकल पा रहा है। ये देखिए, ये है इसकी कैप और इस तरह से ये, और यहाँ पे एक डंडी होती है। हाँ, ये देखिए, ये डंडी है, तो इस तरह से ये होता है। तो चलिए सबसे पहले हमें ये सब निकाल के और वॉश कर लेना होगा, धो के साफ़ कर लेना होगा। तो चलिए साफ़ करके मिलती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने गैस पे बर्तन ले लिया है। आप भी किसी गहरे बर्तन को ले लें। और देखिए हमने क्या क्वांटिटी ली है। ये देखिए 1 कप लगभग चीनी है, थोड़ा सा कम लिया है मैंने। वैसे ही ये पानी भी लिया है उसका जस्ट हाफ, और ये मैं डाल दूँगी। और अब गैस ऑन कर दूँगी। और इसको कैरमलाइज नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। सिंपल पानी को बिल्कुल ये शीरे में बदल जाए बस। 5 मिनट बाद जब ये उबलने लग जाए तब मैं ये सारे सारी रसभरी डाल दूँगी। और रसभरी आप हमेशा इस कलर की लें, और ख़राब और दबने वाला अगर हो तो आप हटा दें, जो ट्रांसपेरेंट जैसे दिखती हैं। और एक चीज़ और भी करें आप हमेशा, ये देखिए ये जो है ना इसकी ऊपर की कैप, इसको आप काट दें क्योंकि ये कड़वा होता है। ये थोड़ा सा आप इस तरह से काट दें। तो मैंने भी कई सारे काट दिए हैं, ख़ासतौर से जो ज़्यादा निकला हुआ है उसको आप काट दें तो ये कड़वापन नहीं आएगी। और इसको 4 भाग करके भी आप बना सकते हैं। मैं साबुत ही बना रही हूँ। कुछ बेरीज़ मैं काट भी देती हूँ।
आप जैसे चाहें आप वैसे बना लें। तो चलिए अभी इसको उबलने देती हूँ। ये उबलने लग गया है और मैंने बहुत सारे कैप्स काट भी दिए हैं, ये आप देख सकते हैं। कुछ मैंने दो भाग में भी कट कर दिए हैं। तो अब मैं इन, इनमें डाल रही हूँ और करीब ये आधे घंटे तक या 20 मिनट पकना चाहिए, जिससे कि ये पूरी तरह से नरम हो जाएं। और इसमें कई चीज़ें मैं अभी ऐड करने वाली हूँ। तो चलिए अभी इसको नरम होने तक पकाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग 15 मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं रसभरी में से ये छिलके उतरने लगे हैं। ये देखिए काफ़ी कुछ ट्रांसपेरेंट भी होने लगा है, नरम भी काफ़ी हो गए हैं। ये देखिए, और इस स्टेज पे मैं ये थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी। ये देखिए, बस ज़रा सा डालना है ये, इससे बहुत टेस्ट एनहेंस हो जाएगा। और दो चीज़ें मुझे और भी डालनी है जो मैं लास्ट में डालूँगी। नमक डालने से क्या है ना कि ये थोड़ा सा गलने में भी आसानी होगी, जल्दी नरम हो जाएगा। तो चलिए 10 मिनट इसको और भी पकने देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये करीब करीब पक चुका है। बस 5 मिनट मैं इसे और पकाऊंगी। और एक चीज़ और बताना चाह रही हूँ, दो चीज़ें जो मुझे ऐड करनी है उससे पहले आपको ये बता रही हूँ कि चाहें तो आप जैसे ही शीरा बनाएंगे थोड़ा सा पानी उबलने दें 5 मिनट तक, और इस तरह के जो झाग हैं उसको आप निकाल दें तो जो चीनी जो इम्प्योर होती है वो हट जाएगी और थोड़ा और ज़्यादा ये ट्रांसपेरेंट बन सकेगा। तो इस समय मैं दो चीज़ें डालूंगी। एक तो है लाल मिर्च, ये कम्प्लीटली एडिशनल है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा खट्टा मीठा, ये खट्टा होता है इसलिए थोड़ा सा नमक और ये सब डाल देने से बहुत ही टेस्ट अच्छा हो जाता है। और ये ज़रा सा मैं काला नमक डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं कि कितनी छोटी चम्मच है, लेकिन फिर भी मैंने इसमें हाफ ही डाला है, क्योंकि पहले भी हमने सादा नमक इसमें डाला था। और अब ये एकदम से पक चुका है। लास्ट में मैंने डाला है ये दोनों चीज़ें, आप इसको कभी भी डाल सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है और देखिए ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है। और देखिए मैं ये दिखा देती हूँ कि ये बिल्कुल नरम, बिल्कुल ये गल चुका है, नरम होके बिल्कुल गल चुका है। ये इस तरह से ये दब रहा है, फूले फूले दिख रहे हैं, लेकिन ये तुरंत ये इस तरह से पिचक जाएंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं, ये देखिए। तो पानी इसमें कभी भी ज़्यादा ना डालें। और ये महीने भर भी खा सकते हैं आप और उससे ज़्यादा भी चल सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बन के रेडी हो चुका था। ये मैं, मैंने गैस बंद कर दिया था और ये देखिए अब ठंडा भी हो चुका है काफ़ी कुछ। इसकी ट्रांसपेरेंसी आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रहा है। और ये 250 ग्राम रसभरी थी, उसका कितना बना है वो मैं दिखा देती हूँ। और दूसरे बर्तन में अभी पलट रही हूँ। देखिए ये एक बाउल बना है 250 ग्राम रसभरी में। कितना बनाना आसान है, कितना जल्दी बन भी गया है और आसानी से, ना बहुत ज़्यादा चलाना है ना कुछ करना है, बहुत ज़्यादा चीज़ें भी नहीं लगी हैं इसमें और बन भी गया है। तो इसको किसी भी पराठे के साथ बच्चों के लंच में दे सकते हैं, आप रोल बना सकते हैं बच्चों के लिए रोटी से और पराठे के साथ, जैसे चाहें वैसे आप खा सकते हैं, ब्रेड में भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा jam तो बिल्कुल रेडी है। तो आप इसको बनाएं मेरे तरीके से और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ हमें लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके हमें ऑल भी कर दें मेरे चैनल को। Thank you.